How to fix Jio network not registered problem. तो दोस्तों यदि आप भी अपने सिम कार्ड पे जो है ये प्रॉब्लम जो है आप फेस कर रहे हो तो इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि जब भी हम यहाँ पे स्टेटस बार में यहाँ पे हम देखते हैं तो सिम कार्ड नॉट रजिस्टर्ड हमें यहाँ पे शो होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज सुबह ही मुझे ये शो हो रहा था, अभी तो मैंने अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है और मैं आपको बताऊंगा आप भी कैसे इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि 100% गारंटी के साथ बता रहा हूँ, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। और सॉल्व होने के बाद में दोस्तों ऐसे ही चले मत जाइएगा, comment करके थैंक यू ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कम से कम मैं आपको पांच सॉल्यूशन बताऊंगा। पांच सॉल्यूशन के अंदर एक ना एक तो आपका काम कर ही जाएगा, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहला सेटिंग्स आपको क्या करना है, सबसे पहला बेसिक सेटिंग का बात कर लेते हैं, ठीक है। अभी एडवांस सेटिंग्स पे जाने से पहले सबसे तो पहले तो बेसिक सेटिंग बता लेते हैं। पहले तो आप अपना मोबाइल का दोस्तों क्या करना है, आपको आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद में अपना मोबाइल का फ्लाइट मोड को एक बार ऑन कर दीजिए, एयरप्लेन मोड को ऑन कर दीजिए और अपना मोबाइल को स्विच ऑफ कर दीजिए। स्विच ऑफ करने के बाद में आप जो है अपना सिम कार्ड को निकाल लीजिएगा, ठीक है। सिम कार्ड को निकाल लीजिए। निकालने के बाद में दोस्तों आपको जो है सिम कार्ड का स्लॉट को एक बार थोड़ा बहुत जो है थोड़ा बहुत आप साफ़ करके फिर से घुसा दीजिएगा। घुसाने के बाद में मोबाइल को ऑन कीजिए और एयरप्लेन मोड को ऑफ कर दीजिएगा। उसके बाद में एक बार देखिए आपका नेटवर्क काम करता है कि नहीं। काम कर जाता है सही बात है, काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं है, ये तो आपका बेसिक सेटिंग था। अभी मैं आपको बताऊंगा आगे क्या करना है आपको। सेकेंड सेटिंग दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सेटिंग में आके dual SIM and cellular network पे जाना है, या फिर आपको यहाँ पे शो होगा मोबाइल नेटवर्क, ठीक है, या फिर आपको सिम कार्ड शो होगा, तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। बेसिकली आपको सिम कार्ड पे आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, सिम कार्ड के ऊपर क्लिक करना है, जो सिम कार्ड पे आपको प्रॉब्लम आ रहा है। अभी आपको एकदम नीचे करियर सेटिंग्स पे आपको जाना है और यहाँ पे दोस्तों अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो है नेटवर्क यहाँ पे सर्च हो रहा है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे नेटवर्क सर्चिंग देख रहे हो, कुछ देर यहाँ पे हम वेट कर लेते हैं और आगे आपको क्या करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे कुछ देर हम वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें कौन कौन सा नेटवर्क यहाँ पे शो होता है, ठीक है। तो दोस्तों कुछ देर का बात है, आपको वेट कर लेना है। यहाँ पे शायद आपको लग जाए एक दो मिनट। तो दोस्तों यहाँ पे यदि आपका नेटवर्क आपका यहाँ पे मैनुअल पे है तब आपको क्या करना है, आपको ये ऑटोमेटिकली जो है ऑन कर देना है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली करने से क्या होता है कि दोस्तों आपका जो भी नेटवर्क है अवेलेबल वो बाय वो क्या होता है कि वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके आपका नेटवर्क आ जाएगा। यदि मैनुअल में सेलेक्ट करके रखने से क्या होता है कि हमें नेटवर्क शो नहीं होता है, ठीक है। हमारे सामने में जो भी अवेलेबल नेटवर्क है वो ही हमें जो है मिलता है यदि हम इसे ऑटोमेटिकली को ऑन करते हैं। तो आपको ऑटोमेटिकली पे रखना है। यदि आपका ऑटोमेटिक पे है तो आपको जाके ऑटोमेटिक को बंद कर देना है, बंद कर देना है। एक बार बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद में यहाँ पे आपको जो भी नेटवर्क शो होगा उस नेटवर्क पे क्लिक करके आप एक बार सेटअप कर लीजिए और बाद में जाके जो है अपना मोबाइल को रिस्टार्ट करके आप जो है ऑटोमेटिक पे बाद में भी रख सकते हैं, ठीक है। ऑटोमेटिक पे नहीं हो रहा है, मैनुअल कीजिए, मैनुअल पे नहीं हो रहा ऑटोमेटिक पे रख लीजिए, ठीक है। दोनों में कोई भी एक सेलेक्ट कर लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये आपका था दोस्तों थर्ड सेटिंग्स। अभी दोस्तों आपको फोर्थ सेटिंग्स में आपको बताऊंगा। फोर्थ सेटिंग्स आपको क्या करना है। फोर्थ सेटिंग्स एक बार जो है आप चले जाइए अपने मोबाइल के एडिशनल सेटिंग्स पे, एकदम नीचे चले आइए, बैकअप एंड रीसेट पे चले जाइए, रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग्स पे चले जाइए। अभी दोस्तों देखिए मैं जो फ़ोन इस्तेमाल करता हूँ ये तो हो गया मेरा ओप्पो मोबाइल। शायद आपके मोबाइल में ये सेटिंग्स आपको देखने के लिए ना मिले तो घबराने वाली बात नहीं है। उसके लिए आपको आगे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पे रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पे क्लिक कीजिए। यदि आपके पास ये ऑप्शन है तो ये कर लीजिए और रीसेट सिस्टम सेटिंग पे क्लिक करके आपको रीसेट कर लेना है। ये रीसेट करने से क्या होता है कि दोस्तों आपका नेटवर्क का सेटिंग्स हो गया, आपका मोबाइल का जितना भी सेटिंग्स है वो रीसेट हो जाएगा, जो कंपनी से डिफ़ॉल्ट आता है उसी पे रह जाएगा और आपका नेटवर्क का प्रॉब्लम यदि छेड़, यदि सेटिंग्स पे छेड़खानी करने की वजह से हुआ है तो आपका नेटवर्क का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए ये था आपका ऑप्शन। अभी यदि आपके पास सेटिंग रीसेट करने का ऑप्शन नहीं है तो बैकअप में आके दोस्तों आप यहाँ पे अपने मोबाइल को बैकअप रख के आप अपना फ़ोन को रिस्टोर कर सकते हो, ओल्ड डाटा को क्लियर कर सकते हो। उसके बाद भी एक बार चेक कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हमारे मोबाइल में प्रॉब्लम होने की वजह से भी सिम कार्ड नेटवर्क हमें नॉट रजिस्टर्ड बताता है, ठीक है। अभी दोस्तों ये रहा फोर्थ आपका सेटिंग्स। अभी फिफ्थ सेटिंग्स में आपको बताऊंगा और छठवा जो आपका छः सेटिंग्स रहेगा वो करने के बाद में तो डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अभी देखिए छः प्रॉब्लम क्या है, आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में जाना है। यदि आपका मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आया है तो आपको ये अपडेट कर लेना है, ठीक है। क्या होता है कि दोस्तों हमारे नेटवर्क में जो है एंड्रॉयड का अंदर सॉफ्टवेयर में नेटवर्क में अपग्रेड आने की वजह से, अपडेट आने की वजह से जो है हमें अपना नेटवर्क काम नहीं होता है। तो यदि आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, आपको अपडेट करने का ऑप्शन आया तो अपडेट कर लीजिए। यदि आपका ऑलरेडी अपडेटेड है तो आपको क्या करना है अभी, और फिर भी ये सारा कुछ करने के बाद में भी नहीं होता है। देखिए दोस्तों 90% तो आपका सॉल्व हो जाना चाहिए इतना करने के बाद में। यदि बाई चांस फिर भी नहीं होता है तो दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए आपका telecom company, SIM network company customer care से आपको बात करना है, उन्हें बताना है, आपका मोबाइल नंबर बताना है, उन्हें बताइए कि मुझे नेटवर्क शो नहीं हो रहा है, नॉट रजिस्टर्ड बता रहा है, तो वो आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व कर देगा। जो मैंने आपको बताया वो सारा करने के बाद में भी नहीं होता है तब तो दोस्तों आपका कंपनी की तरफ से प्रॉब्लम होने की वजह से नहीं हो रहा है, ठीक है। वो करने के बाद में डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और एक, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.